Hi friends, welcome to Mydvija. Breast में से ब्रेस्ट मिल्क फ्लो आता कैसे है? क्या इस टर्म का मतलब है breastfeeding mothers let down या early let down of a breastfeeding mother? ये कई सारे कंसेप्ट है जो Breastfeeding रिलेटेड कंसेप्ट है, बट यस, हर नई माँ को इसके बारे में पता होना चाहिए। let down का बहुत इजी डेफिनेशन अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो ब्रेस्ट में से दूध बाहर निकलने का प्रोसेस, मतलब ब्रेस्ट में से दूध निप्पल की तरफ और निप्पल से बाहर let down होने का प्रोसेस, इसको कहते हैं let down during breast feeding. क्या let down जरूरी है? यस, इनिशियल डेज में let down होने के लिए या ब्रेस्ट मिल्क बाहर निकलने के लिए कभी-कभी थोड़ा बहुत समय लग सकता है। आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे ये let down एग्जैक्टली होता क्या है, ब्रेस्ट में से ब्रेस्ट मिल्क बाहर कैसे निकलता है, उसके पीछे एग्जैक्टली क्या प्रोसेस है, उसका क्या इम्पोर्टेंस है, कौन से हार्मोन्स इन्वॉल्व है और किन चीज़ों की वजह से let down हो सकता है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Let down एग्जैक्टली होता क्या है? जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि ब्रेस्ट में से दूध निप्पल की तरफ let down होना। सो, ये है बेसिकली आपका ब्रेस्ट, जहाँ पे ये छोटे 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 जो ग्रैन्यूल्स आपको दिख रहे हैं उसमें दूध होता है। तो उसमें से वो दूध, ये जो ब्लू कलर की पाइपलाइंस आपको दिख रही उसमें आता है और फिर वो पाइपलाइन दूध इस ब्राउन एरिया में जमा करके रखता है। और जैसे ही उसके ऊपर बच्चे का मुंह लगा या ब्रेस्ट पंपिंग लगा या अपने हैंड एक्सप्रेशन किया, वैसे उसका let down चालू हो जाता है। सो, कई सारी mothers को अर्ली let down, मतलब बच्चे ने मुंह लगाते ही बहुत ओवरफ्लो होता है, उसको कैसे कंट्रोल करना है उसके ऊपर हम लोग सेपरेट वीडियो करेंगे। बट आज समझ के ले लो कि इस प्रोसेस को हम लोग इजी कैसे कर सकते हैं। याद रखो, जैसे ही Breastfeeding शुरू हो जाता है वैसे अर्ली डेज में ये let down थोड़ा सा स्लो होता है। जैसे जैसे आप लोग Breastfeeding करते हुए आगे जाते हो वैसे वैसे ये बहुत इजी, स्पॉन्टेनियसली और उसके लिए बिल्कुल भी एफर्ट नहीं लगता है। तो बहुत सारी माओ का ऐसा मानना होता है कि मैंने जैसे ब्रेस्ट को टच किया दूध तो निकला ही नहीं, इसका मतलब let down नहीं हुआ है। तो let down करने के लिए एग्जैक्टली क्या-क्या चीज़ें रिस्पॉन्सिबल हो सकती है या किन-किन चीज़ों की वजह से let down बहुत इजीली हो सकता है। सबसे पहला चीज़, आपके बच्चे ने ब्रेस्ट के पास आके सक करना विथ अ प्रॉपर लैच। याद रखो ऑल ऑफ यू, दूध जमा जो हुआ है वो ब्राउन एरिया में हुआ है।
अगर आपका बच्चा ब्राउन एरिया पे आके सक करता है तो उस दूध का निपल की तरफ let down और फिर एक्सप्रेशन बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। इसीलिए बच्चे ने सही तरह से लैच करके ब्रेस्ट पे सक करना, इससे let down बहुत जल्दी हो सकता है। दूसरा चीज़, बच्चा अगर बहुत ज़्यादा रो रहा है, बच्चा अगर किसी पेन में है और माँ वो पेन नहीं देख सकती है तो भी let down होता है। आप सबको एक क्वेश्चन आएगा, इसकी वजह से कैसे हो सकता है, रुकिए हम उसका भी जवाब देंगे। तो बेसिकली उसकी वजह से भी let down होता है। तीसरा चीज, अगर बच्चा आपसे दूर है और आपको बच्चे की याद आ रही है, बच्चे के ऊपर बहुत ज़्यादा प्यार आ रहा है, बच्चे के ऊपर केयर फील हो रहा है, या आपको डाउट है कि बाबा बच्चा पीछे पीसफुल होगा या नहीं होगा, उस ख्याल से भी आपको let down हो सकता है। नेक्स्ट थिंग, पंपिंग या हैंड एक्सप्रेशन। जब भी आप सही तरीके से पंपिंग करते हो और सही तरीके से हैंड एक्सप्रेशन करते हो तभी भी आपको let down हो सकता है। And last but not the least, अगर आपने आपने खुद के बच्चे का फोटो देखा या किसी और बच्चे का फोटो देख के आपको आपके बच्चे की याद आई, या आपके खुद के बच्चे का हंसते हुए फोटो देख के आपको बहुत प्यार आ रहा था बच्चे के ऊपर, तो भी आपको let down हो सकता है। Let down Shreya इन सब चीज़ों की वजह से कैसे हो सकता है? एग्जैक्टली कौन से हॉर्मोन्स है जो let down में इन्वॉल्व होता है? याद रखो ऑल ऑफ यू, जैसे ही ये ब्राउन एरिया पे सही तरह से स्टिमुलेशन हुआ, यस टू वेज, फिजिकल और डायरेक्ट स्टिमुलेशन या मेंटल एंड साइकोलॉजिकल स्टिमुलेशन, जहां पे बच्चे के ऊपर प्यार आया, तो ये कैसे हो जाता है? जैसे ही स्टिमुलेशन हुआ वैसे प्रोलैक्टिन हार्मोन रिलीज होता है, उसके साथ ऑक्सीटोसिन हार्मोन। ऑक्सीटोसिन ये बेसिकली लव हार्मोन है, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड टर्म्स में नहीं जाएंगे। प्रोलैक्टिन हार्मोन दूध को let down करवाने में हेल्प करता है और ऑक्सीटोसिन हार्मोन ज्यादा दूध भेज के फटाफट से वो let down के थ्रू बाहर निकालने में हेल्प करता है। सो बेसिकली ब्रेस्ट में से ब्रेस्ट मिल्क को बाहर निकालने का काम ये दो हार्मोन साथ में करते हैं, इट्स प्रोलैक्टिन और ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन ये लव हार्मोन है। सो बेसिकली बहुत सारे लोगों ने को सुन के पता होगा, श्रेया मैं बहुत स्ट्रेस में हूँ, बहुत डिस्टर्ब हूँ, मेरे को इतना टेंशन आ रहा है कि मेरे को दूध का फ्लो ही नहीं, मैं स्ट्रेस में जा रही हूँ, इनफैक्ट मेरा लाइफ भी बहुत ख़राब है, मेरा दूध ही नहीं निकल रहा है। दूध निकलने के लिए मतलब let down के लिए जो बेसिक हार्मोन चाहिए वही लव हार्मोन है। अगर आप स्ट्रेस फ्री हो, बहुत प्यार और पॉजिटिव एनवायरनमेंट में हो, बहुत पॉजिटिव फील कर रहे हो, तो ऑटोमेटिकली आपको अर्ली let down होगा। श्रेया किसी माँ को कैसे पता चल सकता है कि उसको let down हो रहा है?
Few the very very simple thing, कई सारी माओ को ब्रेस्ट में हैवीनेस फील होता है। इनिशियल कुछ दिनों में प्रॉपर बच्चा जैसे सक करता है वैसे सक फील होता है। तीसरा चीज़, कई बार स्टार्टिंग में बच्चा बहुत फास्ट सकल करता है और जैसे ही प्रॉपर let down शुरू हुआ वैसे लॉन्ग एंड डीप सक करना बच्चा शुरू कर देता है। कई बार माओ को गुदगुदाहट फील होती है, आ, कई बार माओ को थोड़ा सा टिंगलिंग सा फीलिंग आता है ब्रेस्ट में, बट यस हर एक को होता ही है ऐसा, इसमें से कुछ भी नहीं है। ओके, बट यस किन माओ के केस में होता है। लास्टली किन किन माओ के केस में अर्ली let down अगर है तो बहुत इनिशियल डेज में बहुत हेवी और कड़क ब्रेस्ट भी हो जाता है। अगेन आई रिपीट, इसमें से कोई भी सिम्टम ऐसा नहीं है जो हर माँ को होना चाहिए या ये नहीं हुआ तो आपको let down नहीं हुआ है, बट ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको बताती है कि मिल्क फ्लो निपल की तरफ इनिशिएट हो रहा है और बहुत अच्छे से इनिशिएट हो रहा है। अभी नेक्स्ट थिंग, क्या ऐसी कोई चीज़ें हैं जो करने से हम लोग इंश्योर कर सकते हैं कि let down बहुत अच्छे से हो? यस, हंड्रेड परसेंट ऐसी कोई चीज़ें हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि श्रेया let down नहीं हो पा रहा है, मेरा मिल्क फ्लो कम हो रहा है, तो एक बहुत आसान सा चीज़ जो let down में हेल्प करता है वो मतलब गर्म पानी। आप वार्म वाटर शॉवर ले सकते हो, आप ब्रेस्ट के ऊपर गर्म पानी डाल सकते हो, गर्म पानी हॉट फर्मेंटेशन ब्रेस्ट के ऊपर दे सकते हो, इससे let down होने में हेल्प होता है। सेकेंड चीज़, breast massage, breast stimulation, knuckle massage, ये सब चीज़ों से भी let down होने में हेल्प होगा। अगर किसी को लगता है कि Shreya I have delayed let down, कि मुझे दूध आता ही नहीं है इनिशियल कुछ सख्त तक, तो बच्चा कभी-कभी इरिटेट हो जाता है, तो आप लोग बच्चे को Breastfeeding देने से पहले थोड़ा सा ब्रेस्ट पंपिंग कर सकते हो, उससे भी let down होने में हेल्प होगा। यूजुअली आपके ब्रेस्ट पंप अगर यूज करते हो तो उसमें भी मोड होता है, early let down mode and then suckling mode, तो let down मोड में कई बार फटाफट भी दूध आ सकता है। सो, वो एक टेक्निक आप लोग यूज कर सकते हो। Next technique goes reverse pressure softening, मतलब यहाँ पे दूध है, आप अगर उसको स्टिमुलेट करना है तो उंगलियां ले लो निपल के साइड के ब्राउन एरिया में, deep pressure twenty seconds, relax, turn, वापस डीप प्रेशर ट्वेंटी सेकेंड्स। तो आपको रिवर्स प्रेशर सॉफ्टनिंग करना है पाँच से सात मिनट के लिए। उससे भी ये ब्राउन एरिया में जहाँ पे दूध जमा हुआ है वो स्टिमुलेट होता है और आपको let down करवाने में हेल्प करता है। नेक्स्ट थिंग, हैंड एक्सप्रेशन। अगर आप लोग हैंड एक्सप्रेशन करते हो, याद रखो हैंड एक्सप्रेशन अगर सही तरह से करते हो, फॉलोइंग राइट स्टेप्स, हम लोग ऑलरेडी एक वीडियो कर चुके हैं three easy steps to do hand expression, आप लोग वो वीडियो भी देख सकते हो। अगर आप लोग वो इजी स्टेप्स फॉलो करके सही तरीके से हैंड एक्सप्रेशन करते हो तो उससे भी आपका मिल्क फ्लो स्टिमुलेट हो जाएगा। याद रखो ऑल ऑफ यू, ब्रेस्ट की तरफ बार बार देखना, बार बार फ्लो है कि नहीं चेक करना, उससे इनफैक्ट स्ट्रेस बिल्डअप होता है और let down डिले हो जाता है।
तो आप लोगों को याद में रखना है कि आप लोग जितने रिलैक्स रह के ये सब स्टेप्स फॉलो करोगे उतना आपको let down बहुत अच्छे से होगा। लास्ट क्वेश्चन, श्रेया मेरा बच्चा तीन महीने का है, चार महीने का है, सात महीने का है, अभी तो मुझे let down जैसा कुछ फील भी नहीं होता है, ब्रेस्ट भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, प्रेस करती हूँ तो ऐसा कुछ धार भी नहीं लगती है। ऑल ऑफ यू, ये early let down, sprinkles, breast का हैवीनेस, ये बहुत इनिशियल डेज में है, जब तक आपके ब्रेन को, आपके हॉर्मोन्स को, आपका बच्चे के साथ ट्यूनिंग सेट नहीं हो जाता है। फिर एक समय आता है जब इन सब चीज़ों का अपने आप में एक ट्यूनिंग सेट हो जाता है। तो जैसे ही आपने बच लिया, ऑटोमेटिकली सक हुआ, let down हो गया और आपको पता भी नहीं चलेगा। So it becomes a very natural process. So breast में से मिल्क फ्लो बाहर निकालना ये तीन चीज़ों के ऊपर डिपेंडेंट है। एक, आपके ब्रेस्ट में दूध बन के ब्राउन एरिया में आ चुका है और वो प्रॉपरली ब्राउन एरिया सकिंग के साथ स्टिम्युलेट हो रहा है। दूसरा चीज, मदर का माइंडसेट, let down के लिए जो इमोशनल स्टेट होना चाहिए ताकि सही हार्मोन्स रिलीज हो, वो माइंडसेट सही होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। And third and an extremely important thing, follow right steps, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सब चीज़ें हो गई टेक्निकल बातें। अब लास्ट पार्ट पे जाते हैं, डाइट। यस, let down में सिर्फ दूध निकलना ये टारगेट नहीं है अपना। let down में सही क्वालिटी का दूध निकलना ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार मदर्स बोलते हैं कि मुझे दूध तो बहुत अच्छा है, बट दूध का क्या कॉम्पोजिशन बहुत अच्छा है, क्या क्वालिटी बहुत अच्छा है। तो इंश्योर करो कि आप लोग high protein, high omega three diet लो, साथ में फ्रेश फ्रूट्स, वेजिटेबल्स लो, सैलेड्स खाओ, बहुत हेल्दी और न्यूट्रिशनली बैलेंस्ड आपका खाना होना चाहिए। प्लेट में कई सारे नेचुरल कलर्स होने चाहिए। Last but not the least, चार लीटर प्लस पानी पीना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डाइट का इम्पैक्ट आपके let down पे, आप Breastfeeding पे सिर्फ थर्टी परसेंट है, बचा हुआ सेवेंटी परसेंट अर्लियर जो हम लोगों ने चीज़ें डिस्कस की थी उसके ऊपर डिपेंड करता है। बट यस, वो थर्टी परसेंट भी आपके लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये होगी कुछ बहुत बेसिक बातें जो आप लोग को बताता है कि let down क्या होता है, उसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, वो अगर नहीं हो रहा है तो उसके लिए क्या Solution है, एंड यस, कौन सी चीज़ों से आप लोग उसको बहुत अच्छे से मेंटेन रख सकते हो। अगर आपको Mydvija के वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आप में से किसी को आपके Breastfeeding जर्नी में मेरा हेल्प चाहिए तो sure sure let me know, I would love to help you out. Do visit us on W W W dot Mydvija dot com to know about हमारे जो अपकमिंग कोर्सेस है, लेटेस्ट ऑफर्स है, प्रोडक्ट्स क्या क्या हम लोग बेचते हैं। एंड ट्रस्ट मी, सब कुछ केयर के साथ बनाया जाता है, इसलिए हम लोग घर पर बनाते हैं, हाथ से बनाते हैं, ये कोई भी दवाई नहीं है। Thank you so much. Have an exceptional time ahead. See you all in next video. Have a great time and bye.